विमानन कंपनियों की मनमर्जी ने बिहार आने जाने वाले लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। एक और प्रमुख ट्रेनों में कंफर्म टिकट का टोटा है, वहीं बिहार के विभिन्न शहरों से उड़ान भरने वाले विमानों के किराए में बेलगाम वृद्धि कर दी गई है। पर्व त्योहारों में बिहार से जुड़े हवाई मार्गों पर किराया सामान्य चार से पाँच गुना तक बढ़ गया है। इस बार आलम यह है कि दिवाली और छठ में कामकाजियों को दिल्ली या अन्य शहरों से एक छोटे परिवार को आने जाने का किराया एक से डेढ़ लाख रुपए खर्च करना पड़ रहा है। पहले यह खर्च लगभग 50 से साठ हजार के बीच आता था, लेकिन बेतहाशा बढ़ोतरी से लोग पर्व त्योहारों में घर आने से परहेज कर रहे हैं। इस बार दशहरा में दर्जनों लोगों ने अन्य शहरों से बिहार आने की योजना टाल दी। वहीं अब छठ महापर्व आने वाला है, ऐसे में मुसीबत बढ़ती जा रही है। यह आलम तब है जब उड़ान योजना के तहत छोटे एयरपोर्ट पर सस्ती दर पर विमान सेवा उपलब्ध कराने का दावा एएआई ने किया था। आंकड़े बताते हैं कि पटना, गया और दरभंगा से उड़ान भरने वाले विमानों में टिकट किराए में कोरोना काल के बाद बेलगाम बढ़ोतरी हुई है। कोरोना काल से पहले दरभंगा दिल्ली मार्ग पर सामान्य दिनों में टिकटों का किराया चार से पाँच हजार के बीच था। लोग हफ्ते भर पर पहले अधिकतम छह हजार तक में टिकट खरीद कर सफर कर रहे थे। इस मार्ग पर जैसे ही डिमांड बढ़ी, विमानन कंपनियों ने किराए में बेतहाशा बढ़ोतरी कर दी। फिलहाल दशहरा में मिथिलांचल के लोगों की इसी समस्या को बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने उठाया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बुधवार को लिखा कि 25 अक्टूबर को दशहरा के अगले दिन कोई व्यक्ति हवाई मार्ग से दरभंगा से दिल्ली जाना चाहे तो उसे करीब पंद्रह हजार रुपये किराया देना होगा। एएआई से अनुरोध है कि दरभंगा एयरपोर्ट से लग रहे हवाई किराए पर पुनर्विचार करें और त्यौहार के दिन के लिए हवाई किराए की अधिकतम सीमा निर्धारित करें। एक बार फिर से बता दें कि विमानन कंपनियों की मनमर्जी ने बिहार आने जाने वाले लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। एक और प्रमुख ट्रेनों में कंफर्म टिकट का टोटा है, तो वहीं बिहार के विभिन्न शहरों से उड़ान भरने वाले विमानों के किराए में बेलगाम वृद्धि कर दी गई है। पर्व त्योहारों में बिहार से जुड़े हवाई मार्गों पर किराया सामान्य चार से पाँच गुना तक बढ़ गया है। इस बार आलम यह है कि दिवाली और छठ में कामकाजियों को दिल्ली या अन्य शहरों से एक छोटे परिवार को आने जाने का किराया एक से डेढ़ लाख रुपए खर्च करना पड़ रहा है।
वहीं पहले यह खर्च लगभग 50 से साठ हजार के बीच आता था, लेकिन बेतहाशा बढ़ोतरी से लोग पर्व त्योहारों में घर आने से परहेज कर रहे हैं। इस बार दशहरा में दर्जनों लोगों ने अन्य शहरों से बिहार आने की योजना टाल दी। अब छठ महापर्व आने वाला है और ऐसे में मुसीबत बढ़ती जा रही है।